हेलो दोस्तों, आपका अपने यूट्यूब चैनल गवर्नमेंट एग्जाम में स्वागत है। I hope आप लोग अच्छे होंगे। आज का वीडियो बहुत मज़ेदार होने वाला है क्योंकि हम आपके लिए लेकर आए हैं फिफ्टीन क्वेश्चन, पंद्रह क्वेश्चन ऐसे लेकर आए हैं, चुनिंदा क्वेश्चन हैं जो आपके पूरे हिस्ट्री से निकाले हैं, जो आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। चाहे किसी भी कैटेगरी का एग्ज़ाम हो, चाहे हिस्ट्री हिस्ट्री जिसमें आती है उस एग्ज़ाम के लिए बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट ये क्वेश्चन हैं। चाहे वो सी एच एस एल में देता हो, चाहे एयरफोर्स या एल डी सी, आने वाले exam N T P C, group D, कोई भी एग्ज़ाम है उसमें बहुत महत्वपूर्ण होंगे ये क्वेश्चन। तो टाइम वेस्ट नहीं करते हुए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। और आपको पंद्रह क्वेश्चन आपको मिलेंगे। पंद्रह क्वेश्चन में आपको बताना है कि आपने कितने सही बताए हैं क्वेश्चन। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है कि इतिहास के आरंभिक काल को, इतिहास के आरंभिक काल को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता था? आपको सही आंसर बताना है कि इतिहास के आरंभिक काल को निम्नलिखित में से क्या कहा जाता था? पुरा पाषाण काल या मध्यकाल या लघु पाषाण काल या नौ पाषाण काल। ऑप्शन आपको बताना है इसमें से कौन सा राइट है। तो I hope आप लोगों ने बताया होगा। तो इसमें सही जो आंसर है वो है पूरा पूरा पाषाण काल। पूरा पाषाण काल में ही इतिहास का आरंभ हो चुका था। तो इसका right answer is the right answer, पूरा पाषाण काल। तो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है कि भीम बेटिका, जो भीम बेटिका गुफा है वो निम्नलिखित में से किस राज्य में है? भीम बेटिका गुफा निम्नलिखित में से किस राज्य में है? आपको सही आंसर बताना है। तेलंगाना या कर्नाटक या उड़ीसा या मध्य प्रदेश। आपके पास थोड़ा सा समय है, आपको बताना है कि भीम बेटिका गुफा किस राज्य में स्थित है। तो इसका राइट आंसर है D, Madhya Pradesh. Right answer कौन सा है? D. D is the right answer, Madhya Pradesh. Madhya Pradesh में भीम बेटिका गुफा स्थित है। तो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन है, किस युग में पत्थर के औजार सबसे पहले पाए गए थे? आपको बताना है किस युग में पत्थर के औजार सबसे पहले पाए गए थे। कौन सा ऐसा युग था जिस समय पत्थर के औजार मतलब बनाना स्टार्ट हो गए थे या उस समय के पाए गए थे? तो इसका सही आंसर आप लोग बता रहे होंगे। तो I hope आपने लगाया होगा सही आंसर। तो इसका आंसर है पूरा पाषाण काल। B is the right answer. इसका आंसर क्या है? पूरा पाषाण काल। पूरा पाषाण काल में ही पत्थर के औजार पाए गए थे। तो B is the right answer. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कौन सी थी? जो सिंधु घाटी सभ्यता थी उस समय लिपि क्या चलती थी, मतलब लेख क्या चलते थे? तो बताना है आपको तमिल या खरोष्टी या अज्ञात या ब्राह्मी।
इसमें कौन सा आंसर है आपको बताना है। तो I hope आप लोगों ने सही आंसर लगाया होगा। तो इसका आंसर क्या है? अज्ञात। अज्ञात। क्या इसका आंसर है? अज्ञात। अब अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन है कि वैदिक लोगों द्वारा किस धातु का उपयोग सबसे पहले किया गया था? जो वैदिक काल था उस समय उन लोगों ने किस धातु का सबसे पहले उपयोग उपयोग किया था? तो ए आंसर चांदी या सोना या लोहा या तांबा। आपको बताना है कि वैदिक काल में जो धातु उपयोग किया गया था उन उन लोगों के द्वारा, तो वो कौन सा धातु था? तो I hope आप लोगों ने अच्छा आंसर दिया होगा, सही आंसर दिया होगा। तो इसका आंसर है डी, तांबा। तांबा is the right answer, D is the right answer. तो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन है कि आर्य समाज, आर्य समाज में निम्नलिखित में से आर्य सभ्यता में मनुष्य के जीवन की आयु आयु जो थी वो आरोही क्रम अनुसार निम्नलिखित चरणों में से कौन सा विकल्प सही है? मतलब जो आयु थी उस समय काल के, तो वो कौन सा सही है इसमें आपको बताना है। तो I hope आप लोग सही आंसर देंगे। अब हम इसके ऑप्शन नहीं पढ़ेंगे, ऑप्शन पढ़ेंगे तो बहुत टाइम लग जाएगा। तो अगले हम आपको इसको इसका आंसर बताते हैं। सबसे पहला आपका क्या आएगा? ब्रह्मचर्य, फिर गृहस्थ या वानप्रस्थ, फिर संन्यास। तो इज़ द राइट आंसर. इसका आंसर कौन सा सही है? A, A is the right answer. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन है कि प्राचीन भारत में निम्नलिखित में से किस विवाह को विधि सम्मत नहीं माना गया माना गया? मतलब प्राचीन काल में ऐसा कौन सा विवाह था जो विधि विधि जो जैसे हम लोग यहाँ पे सामाजिक रूप से माना जाता है कि हाँ इनका इनकी शादी हो गई, लेकिन उस उस टाइम नहीं माना जाता था। ऐसा कौन सा इसमें विवाह था? आपको सही बताना है। देव विवाह या आर्ष विवाह या गंधर्व विवाह या ब्रह्म विवाह। तो I hope आप लोगों ने इसमें गलत भी लगाया होगा, काफ़ी लोगों ने, और काफ़ी लोगों ने सही आंसर भी दिया होगा। तो इसका आंसर क्या है? गंधर्व विवाह। गंधर्व, C is the right answer. गंधर्व विवाह को उस समय विधि सम्मत नहीं माना जाता था। तो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन है, कौन सा स्थान गौतम बुद्ध से संबंधित नहीं है? मतलब गौतम बुद्ध जो थे उन्होंने कहाँ कहाँ अपना संबोधन दिया था और कहाँ पर उनको ज्ञान प्राप्त हुआ था, वो इसमें लिखे हैं। और इसमें एक ऐसा है जो गौतम बुद्ध से रिलेटेड नहीं है, तो आपको बताना है गौतम बुद्ध से कौन सा रिलेटेड नहीं है। तो I hope आप लोग आंसर सही बताएंगे। तो इसका कौन सा आंसर है? पावापुरी। इसका आंसर क्या है? Pavapuri. Pavapuri is the right answer, क्योंकि सारनाथ, बोधगया, कुशीनगर में तो इन्होंने इन्होंने संबोधन किया था। तो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन है, प्रारंभिक बौद्ध धर्म ग्रंथों की रचना किस किसने नहीं, किसमें मतलब किस भाषा में की गई थी? प्रारंभिक बौद्ध धर्म ग्रंथों की रचना किसने की थी? किसने की थी? सही है, किसने की थी, किस भाषा में की गई थी? ये गलत लिख गया, किसमें की गई थी, क्या आएगा इसमें? किसमें की गई थी, ये थोड़ा मिस्टेक हो गया है। आप यहाँ बताइए, प्रारंभिक बौद्ध धर्म ग्रंथों की रचना किसमें की गई थी, मतलब किस भाषा में की गई थी? प्राकृत पाठ या पाली पाठ या संस्कृत पाठ या चित्रलेखा पाठ। आपको बताना है कि इसमें से कौन सा आंसर सही है। तो I hope आप लोगों ने सही आंसर दिया होगा कि जो प्रारंभिक बौद्ध धर्म ग्रंथों की रचना है वो पाली पाठ में की गई थी। तो इसका B is the right answer. इसका आंसर क्या है? बी। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन है कि जैन साहित्य को क्या कहा जाता है? जैन साहित्य को क्या कहा जाता है? आपको बताना है त्रिपिटक या वेद या आर्य सूत्र या अंग। आपको सही इसमें आंसर बताना है। जैन धर्म को क्या कहते हैं? जैन धर्म को क्या कहते हैं? तो I hope आप लोगों ने सही आंसर दिया होगा। इसका आंसर डी। काफ़ी लोगों ने इसमें वेद भी लगाया होगा, काफ़ी लोगों ने आर्य सूत्र भी लगाया होगा, लेकिन ये दोनों ऑप्शन नहीं हैं। और इसका राइट आंसर क्या है? जैन धर्म को क्या कहा जाता है? अंग कहा जाता है। तो इसका D is the right answer, answer D is the right answer. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन है कि वर्धमान महावीर, वर्धमान महावीर ने परिनिर्वाण कहाँ प्राप्त किया था? मतलब ज्ञान जो महावीर बौद्ध जो थे उन्होंने कहाँ ज्ञान प्राप्त किया था, आपको बताना है। Option A Pava, B Sarnath, C Vaishali और डी श्रवणबेलगोला। आपको इसमें से सही बताना है कि इसमें से सही आंसर क्या है। तो I hope आप लोग सही से बताएंगे कि जो वर्धमान महावीर ने परिनिर्वाण कहाँ प्राप्त किया था। तो इसमें काफ़ी लोगों ने गलत भी लगाया, महावीर पूछा है ना कि गौतम बुद्ध पूछा है। तो आप लोग सारनाथ ये वैशाली ये मत लगाइए, आप इसमें से आंसर क्या है, A is the right answer. कुछ इसी प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जामों में। अब मौ-, अब तो काफ़ी लोगों को मौ-, ये महात्मा बुद्ध के बारे में पता चल गया कि उन्होंने कहाँ ज्ञान प्राप्त किया था, कहाँ कहाँ भाषण दिए थे, कहाँ कहाँ संबोधन दिया था। लेकिन अब क्या पूछ रहा है कि वर्धमान महावीर, महावीर, महावीर के बारे में पूछ रहा है। तो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन, स्क्रीन पर, प्राचीन भारत का प्रसिद्ध शासक कौन था जिसने अपने जीवन के अंतिम दिनों ने, अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपना लिया था? ऐसा कौन सा शासन, शासक था जिसने अंतिम समय मतलब मृत्यु के समय में ही उसने जैन धर्म को अपनाया था? आपको सही बताना है इसमें आंसर। समुद्रगुप्त या बिंदुसार या चंद्रगुप्त या अशोक, आपको सही से बताना है। तो I hope आप लोग सही बताएंगे। तो इसका आंसर क्या है? C is the right answer, Chandragupta. C is the right answer. Chandragupta ने अंतिम दिनों ने, अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपना लिया था। तो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कि महाभाष्य किसने लिखी थी? महाभाष्य जो है पुस्तक वो किसने लिखी थी? आपको बताना है महाभाष्य के लेखक कौन हैं। तो आप लोग यहाँ मनु लगा रहे होंगे या बाढ़ लगा रहे होंगे, तो ये गलत है। आप मनु या बाढ़ मत लगाइए। इसका आंसर जो है वो डी है, Patanjali. D is the right answer. Mahabhashya जो पुस्तक है उसके रचयिता पतंजलि हैं। तो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगले क्वेश्चन आपकी मोबाइल स्क्रीन पर। अगला क्वेश्चन है कि चंद्रगुप्त मौर्य ने, चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन कहाँ गुजारे थे? चंद्रगुप्त जो मौर्य थे उन्होंने अपने अंतिम दिन कहाँ गुजारे थे? आपको बताना है। पहला है काशी, पाटलिपुत्र, उज्जैन या श्रवणबेलगोला। मतलब अंतिम दिनों में वे कहाँ पर स्थित थे? तो आपका सही आंसर क्या है? D is the right answer. क्या है answer? Shravanabelagola. D is the right answer. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला लास्ट क्वेश्चन है आपकी मोबाइल स्क्रीन पर। अब आपको क्या बताना है? सबसे पहले आपको बताना है कलिंग युद्ध के बाद निम्न में से किसने महाराज अशोक के रूपांतरण को दर्ज किया था? अंतिम क्वेश्चन है। अंतिम क्वेश्चन का आपको आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। अंतिम क्वेश्चन है, कलिंग युद्ध के बाद निम्न में से किसने महाराज अशोक के रूपांतरण को दर्ज किया था? आपका ऑप्शन है rock edict second, rock edict fourth, rock edict fifth या रॉक एक्टिव थर्टीन। आपको जो आंसर इसका है वो आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। आप, आप हमें कमेंट करिए, हम आपकी कमेंट का जवाब देंगे। आप कमेंट करके हमें बताइए कि इसका आंसर क्या है। तो अभी तक हमारे चैनल को subscribe, thank you for watching videos, my please my subscribe my channel. अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आगे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंचते रहें। और हाँ, ये एक और बात है कि आपके जो भी एग्ज़ाम से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन हमें मिलेंगे या एग्ज़ाम में आए हुए 2019 की सभी सी एच एस एल के हम आपको एग्ज़ाम प्रोवाइड करेंगे। जो भी जीएस में आए हुए क्वेश्चन हैं हम आपको प्रोवाइड करेंगे, आपको एक एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन बताएंगे। तो इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो इसी के साथ जय हिंद, जय भारत।